दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस घंटे को बजाय ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, अगर आप फेसबुक चला रहे हैं तो आज आपको मैं कुछ ऐसी चीज़ें बताने वाला हूं जिसको जानने के बाद आपको ऐसी चीज़ें बिल्कुल नहीं करनी है। जी हाँ दोस्तों, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनके फेसबुक के अकाउंट अचानक से ब्लॉक हो गए और उनको पता नहीं चला कि ऐसा क्यों हुआ है। तो आज मैं दोस्तों आपको कुछ ऐसी आठ चीज़ें बताने वाला हूं जो कि आपको फेसबुक पे नहीं करना है, नहीं तो हो सकता है कि आपका अकाउंट भी ब्लॉक हो जाए। जानने के लिए दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिएगा जिससे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके। दोस्तों सबसे पहली चीज़ है धमकी ना देना। जी हाँ दोस्तों, फेसबुक पे अगर आप किसी को धमकी दे रहे हैं तो यहाँ पे आपको नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। फेसबुक हेल्प सेंटर से मिली जानकारी के अनुसार अगर आप किसी को धमकी देते हैं तो मान लीजिए कि आपकी खैर नहीं है, क्योंकि आपका अकाउंट ब्लॉक हो सकता है। आप किसी भी इंसान को या फिर ग्रुप या फिर समाज को या फिर शहर या नगर को हिंसा मारपीट जैसे किसी बात को तूल नहीं दे सकते। दूसरी चीज़ है, आप यहाँ पे किसी को हथियार नहीं दिखा सकते। बता दें कि फेसबुक में आप पैसे मांगने के लिए किसी भी हथियार दिखाने जैसी धमकाने वाले पोस्ट नहीं डाल सकते। ऐसा करने पे भी दोस्तों आपका अकाउंट ब्लॉक हो सकता है। तीसरी चीज़ है आतंकवादी गतिविधि। फेसबुक पेज पर आतंकवादी गतिविधियों को बढ़ावा देने वाले या फिर समाज में नफरत फैलाने वाले आपराधिक गतिविधियां या फिर इनसे जुड़े हुए लोगों को अगर कोई समर्थन करता है तो आपको मैं बता दूं कि ऐसा करने वाले का भी अकाउंट ब्लॉक हो सकता है। उसके बाद चौथी चीज़ है, आप किसी भी धर्म के भावनाओं को ठेस नहीं पहुंचा सकते। दोस्तों अगर आप किसी पेज पर या फिर अपने प्रोफाइल पर अगर ऐसी कोई धर्म धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुंचाने वाले या फिर भड़काने वाले पोस्ट करते हैं और किसी ने अगर इसकी कंप्लेंट फेसबुक को करता है तो इससे भी आपका अकाउंट ब्लॉक हो सकता है। उसके बाद पांचवी चीज़ है हिंसा। जी हाँ दोस्तों, फेसबुक कभी भी हिंसा का समर्थन नहीं करता। ऐसे में दोस्तों हिंसक, आपराधिक, मारपीट, चोरी के लिए उकसाना, रेप करना, छेड़छाड़ करना और ऐसी बहुत सारी दूसरी गलत गतिविधियों से जुड़े हुए पोस्ट करना, ये हिंसा को अगर बढ़ावा देता है तो इससे भी दोस्तों उस पेज को या फिर उस अकाउंट को ब्लॉक कर दिया जा सकता है। उसके बाद छठी चीज़ है ना जानने वाले को रिक्वेस्ट भेजना। जी हाँ दोस्तों, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कि किसी को नहीं जानते लेकिन 100 लोग को, 200 लोगों को ऐसे फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजते हैं। दोस्तों यहाँ पे फ्रेंड रिक्वेस्ट ब्लॉक सेक्शन में लिखा हुआ है कि अगर आप ऐसे लोगों को फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजते हैं या फिर गेमिंग रिक्वेस्ट भेजते हैं जिन्हें आप नहीं जानते तो इसके खिलाफ रिपोर्ट कर दी जा सकती है और आपका अकाउंट ब्लॉक हो सकता है। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आप किसी को नहीं जानते हैं तो आप उनको फ्रेंड रिक्वेस्ट ना भेजें। यहाँ पे भी हो सकता है कि आपका अकाउंट ब्लॉक हो सके। सातवीं चीज़ है दोस्तों, 200 से ज़्यादा ग्रुप को ज्वाइन करने वाले। जी हाँ दोस्तों, फेसबुक किसी यूजर को 200 से ज़्यादा ग्रुप को ज्वाइन करने की परमिशन नहीं देता। और अगर मालूम पड़ता है फेसबुक का कि आपने 200 से ज़्यादा ग्रुप को ज्वाइन किया है तो यहाँ पे भी दोस्तों आपका अकाउंट ब्लॉक हो सकता है, क्योंकि फेसबुक का मानना है कि 200 से ज़्यादा ग्रुप को ज्वाइन करना मतलब हो सकता है कि ये कुछ गलत गतिविधियों की वजह से किया गया है। उसके बाद आठवीं चीज़ है अनऑथराइज कंटेंट पोस्ट करना। जी हाँ दोस्तों, अगर आप कोई कंटेंट शेयर करते हैं जिसमें फोटो, टेक्स्ट या फिर वीडियो जैसी कोई चीज़ें हैं जो समाज को काफ़ी नुकसान पहुंचा सकता है, तो ऐसा करने वाले पर दोस्तों फेसबुक उनके अकाउंट को ब्लॉक कर सकता है। लेकिन हालांकि दोस्तों ऐसा पहले होता नहीं है, पहले आपको वार्निंग दिया जाएगा कि ऐसी चीज़ों को ना करें। अगर वार्निंग को आपने इग्नोर कर दिया तो हो सकता है कि फाइनली फेसबुक खुद से रिव्यू देता है, रिव्यू देने के बाद उस अकाउंट या फिर उस पेज को डिलीट कर देगा। तो दोस्तों अगर आप फेसबुक चलाते हैं तो आप ऐसी आठ चीज़ों को बिल्कुल ना करें। हो सकता है कि ऐसा करने के बाद आपके अकाउंट को या फिर फेसबुक पेज को बंद कर दिया। तो दोस्तों जैसे छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो ज़रूर शेयर कीजिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कीजिएगा।